नमस्कार आप सभी साथियों का। आज हम लोग सड़सठवीं BPSC mains exam GS paper one के सेक्शन टू में पूछे जाने वाले Curren Affairs पे चर्चा करने वाले हैं। Curren Affairs के महत्वपूर्ण टॉपिक की चर्चा करेंगे जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाएंगे। Curren Affairs से पांच क्वेश्चंस सेक्शन टू में पूछे जाते हैं, उनमें से किन्हीं तीन प्रश्नों का जवाब देना होता है। तो सेक्शन टू जीएस पेपर वन में पूछे जाने वाले Curren Affairs के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स पे आज हम चर्चा करने वाले हैं। उन्हीं टॉपिक्स को आप अच्छे से नोट्स के तौर पे बना सकते हैं। तो Curren Affairs के GS paper one second section second में कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक पे हम चर्चा करने वाले हैं, इसे आप एंड तक देखिएगा। सेक्शन वाइज और पेपर वन पेपर टू में क्या-क्या पूछे जाते हैं, किन किन सेक्शन से कितने क्वेश्चन रहते हैं, उसका मैक्सिमम मार्क्स क्या है, उस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ। सड़सठवीं BPSC mains exam GS paper one section two से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो Curren Affairs के पूछे जाएंगे उस पर मैं चर्चा करने वाला हूँ। रूस यूक्रेन युद्ध का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या प्रभाव पड़ा, भारत की आर्थिक स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ा, इस पे आपको एक नोट्स तैयार करना है। ISRO mission E O S zero four यानी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट के बारे में आपको डिटेल्स में जानकारी रखना है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में नाटो की जो भूमिका है उसको दर्शाना है आपको। दोस्तों आगे हम फिर हिजाब विवाद और मूल अधिकार से संबंधित प्रश्नों का एक नोट्स तैयार करना है। हालांकि हिजाब विवाद के मामले सुप्रीम कोर्ट में सुरक्षित हैं। श्रीलंका की आर्थिक संकट के बारे में एक नोट्स तैयार करना है। भारतीय अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा उसको दिखाना है। भारत सरकार की गति शक्ति योजना, उसके बारे में आपको डिटेल्स में नोट्स तैयार करना है। जल जीवन हरियाली मिशन, ये भी इम्पोर्टेंट है। अग्निपथ योजना जो चौदह जून दो हज़ार बाईस को लॉन्च हुई थी, इससे कितने लोगों को रोजगार मिलेंगे, रोजगार के लिए कितने स्तर पर यह काम कर पाएगा, उस, उसके बारे में डिटेल्स आपको बताना है। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कोप 26 के बारे में आपको भारत की इसके प्रति क्या जागरूकता है दिखाना है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन दो हज़ार बाईस, जी सेवन शिखर सम्मेलन दो हज़ार बाईस, क्वाड शिखर सम्मेलन दो हज़ार बाईस, इन बिंदुओं पे आपको नोट्स बनाना है। उसके बाद आपको कजाकिस्तान की अशांत गृह नीति का भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उस पर आपको एक नोट्स बनाना है। वर्तमान वैश्विक परिदृश्य में भारत के बदलते विदेश नीति पे आपको नोट्स तैयार करना है। कजाकिस्तान की अशांति गृह नीति का भारत पे क्या प्रभाव पड़ेगा, उस पर नोट्स बनाना अति आवश्यक है। उसके बाद भारत नॉर्डिक देशों के बीच जो द्विपक्षीय वार्ता हुए हैं उस पर आपको एक नोट्स तैयार करना है। नॉर्डिक देश उसे कहते हैं जिसके अंतर्गत फिनलैंड, नॉर्वे, आइसलैंड, डेनमार्क इत्यादि आते हैं। उसके बाद जातिगत जनगणना पे एक नोट्स तैयार करना है, डब्ल्यूटीओ और भारत। इसके अलावे नीति आयोग का गरीबी बहुआयामी सूचकांक पर नोट्स बनाना है आपको। इसके अलावे आपको यूएनडीपी की एसडीआई रिपोर्ट में भारत की स्थिति या खुशहाली सूचकांक में भारत की स्थिति, world happiness world happiness index पे आपको या एसडीआई पे आपको एक नोट्स तैयार करना चाहिए। नारकोटिक देशों की जो बेहतर परफॉर्मेंस है, क्या कारण है, भारत का खुशहाली या मानव विकास सूचकांक या शांति या विभिन्न क्षेत्रों में जो स्तर गिरा हुआ है उसकी क्या मतलब प्रभाव देखने को मिल सकता है, उसके क्या कारण है, उस पर नोट्स तैयार करना है। इस तरह से अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक्स की मैं चर्चा करूंगा। इन सारे नोट्सों को आप मानक मॉडल तैयार कर लें और इससे एक दो प्रश्न रहेंगे, चूँकि आपको एग्जाम में करंट अफेयर्स के तीन क्वेश्चन करने हैं डायरेक्ट। कई सेक्शन में, सेक्शन टू जो है कई पार्ट्स में पूछे जाते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन से तो आपको सवाल रहते ही रहते हैं, तो नाटो इस साल के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और उसके अलावे आपको भारत के पड़ोसी देशों के साथ संबंध, श्रीलंका वगैरह से एक सवाल रह सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे रूस यूक्रेन युद्ध भी रह सकते हैं। G twenty, G seven, G twenty और जी सेवन, इससे जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन रहने की संभावना है। हिजाब डिस्प्यूटेड मामला था, उस पर भी सवाल रह सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको अच्छे से नोट्स तैयार कर लेना चाहिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, इसी तरह के वीडियो अपलोड करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।